हेलो क्लास एट्थ स्टूडेंट्स, आज हम आपका संस्कृत का चैप्टर नंबर फाइव स्टार्ट करने जा रहे हैं, विशेषण प्रकरण। विशेषण कैसे, किसे कहते हैं? वो शब्द जो संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताते हैं, उन्हें हम विशेषण कहते हैं। इस चैप्टर में हम संख्यावाची विशेषण और क्रमवाची विशेषण पढ़ेंगे। आपको पता है संख्याएं जैसे एक, दो, तीन, चार, इस टाइप से जो होती है वो संख्याएं होती है। क्रम होता है पहला, दूसरा, तीसरा, इस टाइप से क्रमवाची विशेषण होता है, है ना। हम यहाँ पढ़ेंगे संख्यावाची विशेषण। दस से अधिक की संख्या को संस्कृत में लिखने के लिए हम एक, दो, तीन इनके संस्कृत शब्द लिखेंगे। जैसे कि हमने लिखा दस तो उसके लिए हम लिखेंगे दस, बीस लिखा तो उसके लिए विंशति, तीस लिखा उसके लिए त्रिंशत, फिर चत्वारिंशत, पंचाशत, है ना। इनको शब्दों से पहले हम लिखते थे। जैसे कि हम इनको लिखना है छियालीस, क्या लिखना है? छियालीस। तो छियालीस कैसे लिखेंगे? चालीस के ऊपर छः हुए, है ना, तो छः के छः ऊपर चालीस। तो इसे हम संस्कृत में लिखने के लिए पहले क्या करेंगे, संस्कृत के कौन सा शब्द होता है, छः को संस्कृत में लिखते हैं षट, तो षट लिखेंगे। उसके बाद हम चालीस को संस्कृत में लिखते हैं चत्वारिंशत, तो हम क्या लिखेंगे, दोनों को मिलाकर लिखेंगे, क्या लिखेंगे, षट चत्वारिंशत। इसी प्रकार से दूसरे शब्दों को भी हम बना सकते हैं। अब यहाँ पर आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि संस्कृत में जो संख्या जो है वो उल्टे क्रम से लिखना शुरू करते हैं। जैसे कि हमको लिखना है अट्ठासी, तो अट्ठासी में पहले हम देखेंगे इकाई वाला अंक, ये है आठ, है ना, तो पहले हम आठ को संस्कृत में क्या लिखते हैं, अष्ट। उसके बाद में क्या लिखा हुआ है, अस्सी, है ना, तो अस्सी को हम लिखेंगे अशीति, अष्ट अशीति, अष्टाशीति। क्या लिख देंगे हम, दोनों को मिलाकर एक शब्द बन जाएगा अष्टाशीति। ऐसे ही आप पिचहत्तर को लिखेंगे तो पहले पाँच को पहले लिखेंगे पंच, है ना, और सत्तर को लिखते हैं सप्तति, तो पंच सप्तति हो जाएगा, ठीक है। अब आपको यहाँ पर इसी टाइप से संख्या को चेंज करना होता है। संख्या चेंज कैसे करना है वो मैंने आपको बताया कि जैसे कोई भी हो गया, है ना, जैसे आप यहाँ मान लो कि ये इकतीस, ठीक है, इकतीस में पहले क्या लिखेंगे, देखेंगे एक, क्या लिखा हुआ है ये एक, तो हमने एक लिखा पहले, ठीक है, फिर क्या लिखा हुआ है तीस, यानी इसको एक को हटा देंगे तो यह तीस हो जाएगा, है ना, तीस को लिखते हैं त्रिंशत, क्या लिखते हैं त्रिंशत, तो हमारा क्या हो जाएगा एक त्रिंशत। इकतीस को क्या लिखेंगे हम, एक त्रिंशत, ठीक है। उसी टाइप से संस्कृत में संख्यावाची शब्द हैं जो एक से सौ तक हैं, यहाँ पर लिखे हुए हैं, जैसे कि एक एका एकम, द्वो द्वे त्रय तिस्र त्रीणि चत्वार चतस्र चत्वारि पंच फिर षट सप्त अष्ट नव दश एकादश द्वादश त्रयोदश चतुर्दश। यहाँ पर देखो आप वन से लगाकर एक से लगाकर आठ तक कुछ दो दो रूप चल रहे हैं। उसके बाद सभी लिंग, ये पुल्लिंग में चलता है, ये स्त्रीलिंग में चलता है, है ना, और ये नपुंसकलिंग में चलता है। इसी टाइप से न पुल्लिंग में एक, स्त्रीलिंग में एका और नपुंसकलिंग में एकम। एक से नौ आठ तक ये अलग अलग चलते हैं, उसके बाद सारे सेम ही चलते हैं।
ठीक है। उसके बाद में नव, दश, एकादश, द्वादश, त्रयोदश, चतुर्दश, पंचदश, इस टाइप से आपके यहाँ तक एक से लगाकर ये आपके सौ तक, शतम, यहाँ तक आपके सारे संख्यावाची शब्द दिए हुए हैं। तो स्टूडेंट्स आपको इन सभी शब्दों को बहुत अच्छे से पढ़ना है, इसको इन्हें रीड करके आपको लर्न करना है, ठीक है। आपको चार पांच बार इनको रिवाइज करोगे तब जाके आपको ये लर्न होंगे। अब सौ तक तो यहाँ आ गए, अब सौ से ऊपर के संख्यावाची शब्द हैं तो वो कैसे लिखेंगे, है ना, उसके लिए कुछ नियम होता है। जैसे कि पहला नियम होता है कि शत, ऐसे जो संख्यावाचक शब्दों के साथ जो छोटी संख्या मिलाते हैं, है ना, तो उसके साथ क्या लिख देते हैं, अधिक या उत्तर शब्द भी लगा दिया जाता है। जैसे कि यहाँ पर एक सौ पंद्रह, है ना, यहाँ पर छोटी संख्या क्या है, पंद्रह, पंद्रह की संस्कृत है पंचदश, ठीक है। उसके बाद आगे क्या लगाएंगे, अधिक लगाएंगे, और उसके बाद जो बड़ी संख्या है वो शतम लगाने से एक सौ पंद्रह, जैसे कि पंचदशाधिक शतम, अधिक लगाना जरूरी है, पंचदशाधिक शतम, सौ से पंद्रह अधिक, ठीक है। ऐसे शत सहस्त्र का मतलब होता है आपके हजार, है ना। अगर उनका आधा लगाना हो तो क्या करते हैं, सार्ध, पचास को लिखते हैं सार्ध, पाँच सौ चौथाई जो होता है उसको क्या करते हैं, सपादम, शत सहस्त्र, चौथाई कम हो तो पादोन शतम, पादोन सहस्रम, इस तरीके से लिखा जाएगा। जैसे कि चार सौ पचास है तो चार सौ पचास को क्या लिखेंगे, पचास को सार्ध, सार्ध शत चतुष्टयम। इस प्रकार अगर एक सौ पच्चीस को लिखते हैं तो सपादश शतम लिखते हैं, एक सौ पचहत्तर को पादोन द्विशतम तथा सत्रह सौ पचास को पादोन सस्वदयम लिखा जाएगा। अब इसमें आपको एक चीज ध्यान रखने वाली बात है कि संस्कृत में संख्या को उल्टे क्रम से लिखना शुरू करते हैं, जैसे कि एक सौ एक है ना, तो बीच में ज्यादा का शब्द आ जाएगा, एक एकाधिक शतम, क्या हो जाएगा ये, एकाधिक शतम। उसी तरीके से एक सौ चालीस लिखा, चत्वारिंशतिकम शतम, इसी टाइप से आपके आगे भी लिखे हुए हैं। अब हिंदी अर्थ संख्यावाची शब्द, कुछ संख्यावाची शब्द है, शब्द है जिनके आपको हिंदी अर्थ देखने हैं। जैसे कि देखिए आप, शतम का मतलब सौ, ठीक है, फिर सहस शतम सौ, अयुतम दस हजार, प्रयुतम दस लाख, अर्बुदम दस करोड़, खरवन दस अरब, महापदम दस खरब, जलधि दस नील और मध्यम दस पदम। इसी तरीके सहस्त्रम हजार, लक्षम लाख, कोटि करोड़, अब्जम अरब। फिर आता है निर्खवन खरब, शंकु नील, अंत्यम पदम और परार्धम शंख।
ये संख्या के हिंदी मीनिंग थे। अब आज संख्यावाचक शब्द रूप अगर हम देखते हैं, जैसे कि देखा एक का, है ना, एक को पुल्लिंग में, स्त्रीलिंग में और नपुंसकलिंग में कैसे लिखते हैं। देखो एकः, एका, एकम, एकम, एकाम, एकम, ये सब विभक्तियां हैं। एकेन, एकया, एकेन, एकस्मे, एकस्ये, एकस्मे, एकस्मात्, एकस्याः, एकस्मात्, एकस्य, एकस्याः, एकस्य, एकस्मिन्, एकस्याम और एकस्मिन्। एक शब्द के तीनों लिंगों में एक वचन में ही चल रहे, बस संबोधन विभक्ति के रूप इसमें नहीं चलते। उसी टाइप से आपकी ये दो का दिया हुआ है, दो द्वे द्वे, दो द्वे द्वे, द्वाभ्याम द्वाभ्याम द्वाभ्याम, फिर चतुर्थी में भी द्वाभ्याम द्वाभ्याम द्वाभ्याम, पंचमी में भी द्वाभ्याम द्वाभ्याम द्वाभ्याम, षष्ठी में द्वयो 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 और सप्तमी में द्वयो द्वयो द्वयो। ये सब द्विवचन में ही चलते हैं। एक है तो एक वचन में चलेगा, दो है तो द्विवचन में चलेगा, ठीक है। इसी टाइप से आपका तीन का दिया हुआ है, तीन से अठारह तक की संख्याओं के रूप बहुवचन में ही चलते हैं। उसके बाद आता है चार, ठीक है, चत्वारा चतस्थ चत्वारि, चतुरः चतस्थ चत्वारि, चतुर्भि चतस्रभि चतुर्भि, इस टाइप से सारी विभक्तियों में अलग अलग चार के रूप दिए हुए हैं। फिर आपका आता है पांच, पंच, षट यानी छः और सात, पाँच, छः और सात, इनमें तीनों लिंगों में एक जैसे चलते हैं, जैसे पंच पंच पंच, षट षट षट, तो इसलिए इन्होंने सिर्फ यहाँ पर पंच के रूप दे दिए। अब स्त्रीलिंग में भी यही चलेंगे, नपुंसकलिंग में भी यही चलेंगे। यहाँ पे षट के उन्होंने पुल्लिंग के दे दिए, वो स्त्रीलिंग में भी वही चलेंगे, नपुंसकलिंग में भी वही चलेंगे। सप्त के इन्होंने पुल्लिंग के दे दिए, वो स्त्रीलिंग में भी यही चलेंगे और नपुंसकलिंग में भी यही चलेंगे, ठीक है। <clears throat> फिर आता है अष्ट, नव और दस, आठ, नौ और दस। इनमें क्या होता है कि सब सेम ही चलते हैं, तो इसलिए यहाँ पर भी इन्होंने एक साथ ही दे दिए। दस शब्द के रूपों के समान ही, जैसे दस होता है इसी के जैसे एकादश, द्वादश, त्रयोदश और चतुर्दश, पंचदश, षोडश, सप्तदश और अष्टादश के रूप चलते हैं। फिर उन्नीस, एकोनविंशति से नवनति यानी कि निन्यानवे तक के सभी शब्दों के रूप जो है वो स्त्रीलिंग एक वचन में ही बनते हैं। जैसे कि ईकारांत शब्दों के रूप मति की तरह और तकारांत शब्दों के रूप सरित की तरह बनते हैं, जो कि इस प्रकार है। जैसे कि क्योंकि नित्य आ रहा है ना, नित्य एक वंशनांत, तो यहाँ पर आप देखो विंशति है ना, तो ये ती आ रहा है, इसलिए जैसे मति वैसे ही विंशति, इस तरीके से। फिर यहाँ पर देखो आगे चत्वारिंशत और पंचाशत के रूप त्रिंशत के समान ही चलते हैं। सप्तति अशीति यानी सत्तर, अस्सी और नब्बे के रूप विंशति के समान चलेंगे।
यहाँ पर इसके जैसे चालीस और पचास, ठीक है। फिर इसके चलेंगे सत्तर, अस्सी और नब्बे के रूप, ठीक है। उसके बाद में शतम, सहस्त्रम, अयुतम, लक्षम, इनके एक वचनांत ही प्रयुक्त होते हैं। उपयुक्त संख्यावाची शब्दों के रूप नपुंसकलिंग में होते हैं तथा सातों विभक्तियों में फल शब्द के एक वचन की तरह चलते हैं। कोटि और दस कोटि शब्द जो होते हैं वो मति शब्द के समान बनते हैं, जैसे शतम, सहस्त्रम, लक्षम, कोटि, दस कोटि, ठीक है। सब एक जैसे हैं, तीनों लिंगों में एक जैसे ही चल रहे हैं, इसलिए उन्होंने यहाँ पर सबके एक एक ही दे रखे हैं। अब संख्या जानने के लिए कि कितनी है, कितने के लिए क्या वर्ड यूज करते हैं, कत, कति, है ना। जैसे कति के रूप भी यहाँ पर कुछ दिए जा रहे हैं। फिर आपका आता है क्रमवाची शब्द। अब देखो क्रमवाची शब्द में क्या है, तीस, चालीस, पचास, त्रिंशत, चत्वारिंशत, पंचाशत, षष्ठी, सप्तति, अशीति, है ना, नवति आदि शब्दों में तम जोड़ने पर ये क्रमवाची शब्द बन जाते हैं। इनमें क्या जोड़ देते हैं, तम। जैसे त्रिंशत से त्रिंशतम, चत्वारिंशत से चत्वारिंशत, चत्वारिंशतम, पंचाशत से पंचाशतम, षष्ठी से षष्टितम, सप्तति से सप्ततितम, अशीति से अशीतितम, नवति से नवतितम। यानी इसमें आप तम जोड़ दोगे तो ये क्रमवाची शब्द आपके बन जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर ये देखो सारे पूर्ण संख्या क्रमवाची पुल्लिंग और नपुंसकलिंग यहाँ दिए हुए और स्त्रीलिंग आपके यहाँ दिए हुए, और ये आपके हैं मूल शब्द, ठीक है। तो आपको इनको सभी को रीड करना है, जब तक आप इनको रीड नहीं करेंगे तब तक आपको समझ में नहीं। देखिए यहाँ पे सब जगह तम तम लगा देने से ये तम है ना, जैसे कि देखो प्रथम में तो ऑलरेडी लगा ही हुआ है, द्वितीयम में द्वितीय के बाद म लगा दिया, तृतीयम, चतुर्थम, पंचम, ठीक है, सप्तम, अष्टम, नवम, सबके आगे म म लग गया, तम लग गया, ठीक है। तो बस आपको देखना है यहाँ से यहाँ तक ये आपके एक से लगाकर, एक से लगाकर ये आपके निन्यानवे, उसके बाद में सौ, शत, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, शत, विंशत, त्रिंशत, चतुर्शत, पंचशत, सहस्त्र, हजार, दस हजार, अयुत, फिर लाख, लक्ष, दस लाख, प्रयुत, करोड़, कोटि, दस करोड़, अर्बुद, अरब, अब्ज, दस अरब, खर्व, खरब, निरखव, निखर्व, दस खरब, महापद्म, नील, शंख, दस नील, जलधि, पद्म, अंत्य, दस पदम, मध्य और शंख परार्ध। यहाँ तक आपके सारे रूप ये दिए हुए हैं। तो आपको इन सभी को बहुत ही अच्छे से रीड करना है चैप्टर्स में। मैं अब यहाँ को आपको बैठ के बताऊंगी, पर आपको तो रीड करना ही है, ये तो वैसे भी बहुत ही ईजी है, तो आप इसे रीड कर ही सकते हैं। संख्यावाची शब्द और क्रमवाची शब्द, ये तम लगाने पर वो क्रमवाची शब्द बन जाएंगे। संख्यावाची शब्द जो है ठीक है, अब यहाँ पर आपको एक चीज़ ध्यान रखना कि क्रमवाचक शब्द पुल्लिंग और नपुंसकलिंग में अकारांत होते हैं, अतः पुल्लिंग में राम की तरह और नपुंसकलिंग में फल की तरह चलते हैं। अब स्त्रीलिंग में प्रथमा, द्वितीय, तृतीया ये जो शब्द है वो लता की तरह चलते हैं और बाकी सभी जो है वो नदी की तरह चलते हैं, क्योंकि फिर उसमें ई कारांत आ जाता है। ठीक है, इसके बाद में आपके ये अभ्यास दिया हुआ है, एक्सरसाइजेस दी हुई है, आपको इस एक्सरसाइज को कंप्लीट करना है। इसके आंसर इसी में ही लिखे हुए हैं, तो आपको इसी में से आंसर देखकर अपनी कॉपी में वर्क कंप्लीट कर लेना है। बच्चों आपको वर्क कंप्लीट रखना है क्योंकि आपकी कॉपी कभी भी सबमिशन के लिए मांगी जा सकती है, तो आपको अपने वर्क को डिले नहीं करना है और जल्दी से जल्दी हो सके उतना वर्क जल्दी कंप्लीट कर लें। ठीक है, सभी के उत्तर यहाँ पर दिए हुए हैं उनके क्वेश्चंस के साथ ही। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता है तो जैसे संस्कृत में क्वेश्चन लिखा हुआ है तो उसी के आगे उस क्वेश्चन की हिंदी भी लिखी हुई है, तो आप उसे भी पढ़ सकते हैं और अपना क्वेश्चन कर सकते हैं। यहाँ पर आपका चैप्टर नंबर फाइव ओवर हो रहा है। Thank you, have a nice day.